हेलो फ्रेंड्स, आज हम class twelve chemistry chapter 4 chemical kinetics, इसमें NCERT में पेज नंबर 112 पर ही इंटरेस्ट क्वेश्चन दिए गए हैं। इन क्वेश्चंस को आज हम सोल्व करेंगे। 4.5 क्वेश्चन है, a first order reaction has a rate constant 1.15 into ten to the power minus three per second. एक फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन दी गई है जिसका रेट कांस्टेंट है 1.15 ten to the power minus three per second. How long will 5 gram of this reactant take to reduce to 3 gram? तो इस फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन में जो रिएक्टेंट है वो 5 ग्राम से 3 ग्राम में कितने टाइम में रिड्यूस होगा ये हमें बताना है। जब रिएक्शन शुरू हुई उस समय रिएक्टेंट कितना है 5 ग्राम, तो हमें टाइम निकालना है जब रिएक्टेंट 5 ग्राम से 3 ग्राम में रिड्यूस हो जाए। तो यहां पर देखिए 4.5 क्वेश्चन, यहां पर हमें इनिशियल कंसंट्रेशन दी गई है, इनिशियल कंसंट्रेशन जिसको हम are note से डिनोट करेंगे। इनिशियल कंसंट्रेशन कितनी है 5 ग्राम। फाइनल कंसंट्रेशन अगर हम निकालें, फाइनल कंसंट्रेशन हमें दी गई है जिसको हम आर से डिनोट करेंगे। 5 ग्राम से वो, अ, 3 ग्राम में कन्वर्ट हो रहा है तो फाइनल कंसंट्रेशन हमारे पास है 3 ग्राम। और यहाँ पर रेट कांस्टेंट यानी के की वैल्यू दी गई है 1.15 into ten to the power minus three per second. तो आपको पता है for first order reaction, first order reaction के लिए जो हमारे पास फॉर्मूला है वो यहाँ पर देखिए। फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए time is equal to 2.303 upon rate constant यानी के log R naught upon R, यानी initial concentration upon final concentration. तो देखिए 2.303 के की वैल्यू हमारे पास कितनी है 1.15 into ten to the power minus three log R naught की वैल्यू हमारे पास कितनी है 5 ग्राम, आर की वैल्यू 3 ग्राम। तो यहां पर देखिए 2.303 अपॉन 1.15 into ten to the power minus three, इसको हम क्या लिख सकते हैं लॉग 5 माइनस लॉग 3। वो क्यों? क्योंकि हमने यहां पर फॉर्मूला पढ़ा है log A upon B. Log A upon B का जब हम खोलते हैं log A minus log B, ये किसके बराबर होता है log A upon B is equal to log A minus log B. तो हमने यही लगाया है log A upon B, log A minus log B. तो ये हमने फॉर्मूला यहां पर लगाया लॉग फॉर्मूला। तो देखिए 2.303 अपॉन 1.15 into ten to the power minus three, log five का, लॉग फाइव की जो वैल्यू होती है वो है हमारे पास 0.6989, ये लॉग 5 की वैल्यू। लॉग 3 की वैल्यू होती है 0.4771। आप इसको 3 डिजिट में भी ले सकते हैं, 4 डिजिट में भी ले सकते हैं या 2 डिजिट में भी, आंसर लगभग बराबर सही आता है। तो 2.303 इंटू इसमें से point six nine eight nine में से point four seven seven one minus करेंगे हम तो नाइन में से वन गया एट, एट में से सेवन गए वन, नाइन में से सेवन गए टू, सिक्स में से फोर गए टू। तो ये आ गया हमारे पास zero point two two one eight, इसमें से ये माइनस करने पर अपॉन क्या है one point one five into ten to the power minus three. तो यहाँ पर देखिए हमने क्या किया, इन दोनों की अब मल्टीप्लाई करेंगे, तो इन दोनों की मल्टीप्लाई करने के बाद हमारे पास आया zero point five one zero eight upon ये जो ten to the power minus three है ये ऊपर चला जाएगा तो ten to the power plus के थ्री हो जाएगा अपॉन वन पॉइंट वन फाइव। तो यहाँ पर देखिए point five one zero eight को टेन टू the power three से मल्टीप्लाई किया तो पॉइंट ये तीन डिजिट आगे बढ़ जाएगा, five hundred ten point eight upon one point one five. Five hundred ten point eight को जब वन पॉइंट वन फाइव से डिवाइड किया गया तो ये आया हमारे पास four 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 point one seven second, ये आ गया हमारे पास टाइम। तो ये टाइम या फिर लिख सकते हैं और टाइम अप्रोक्सीमेटली 444 सेकेंड। तो हमारे पास टाइम कितना आया 444 सेकेंड। इतने टाइम में 5 ग्राम से वो 3 ग्राम में कन्वर्ट हो जाएगा। अब देखिए 4.6 question, time required to decompose SO2Cl2 to half of its initial amount is 60 minute. हमें इसमें दिया गया है SO2Cl2 को उसके इनिशियल अमाउंट से आधा करने के लिए जो टाइम लगता है वो 60 मिनट दिया गया है। तो ये यहाँ पर क्या दी गई है, इसकी हाफ लाइफ दी गई है, क्योंकि हाफ लाइफ क्या होती है, हाफ लाइफ किसी भी रिएक्टेंट का वह टाइम होता है जिसमें रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन उसके इनिशियल अमाउंट से आधी हो जाए। तो यहाँ पर भी तो ये दिया गया है कि SO2Cl2 को उसके इनिशियल अमाउंट से आधा करने के लिए जितना टाइम लगता है वो दिया गया है 60 मिनट, यानी ये SO2Cl2 की हाफ लाइफ दी गई है। If the decomposition is a first order reaction, calculate the rate constant of the reaction. अगर ये SO2Cl2 का जो है डिकम्पोजिशन हो रहा है ये फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, तो हमें इस रिएक्शन का रेट कांस्टेंट निकालना है। तो यहां पर देखिए 4.6 ये हमें दी गई है first order, first order reaction दी गई है और इसमें हाफ लाइफ कितनी है 60 मिनट, जिसको डिनोट करेंगे टी हाफ से। हाफ लाइफ हमें दी गई है 60 मिनट यहाँ पर, और हमें यहाँ पर रेट कांस्टेंट निकालना है। तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए हाफ लाइफ का फॉर्मूला क्या होता है, T half is equal to zero point six nine three by K. ये हमने फॉर्मूला पढ़ा है। तो यहाँ से के की वैल्यू निकाल लेंगे, K is equal to zero point six nine three by T half. Zero point six nine three T half कितना मिनट, ये ले लिया हमने यहाँ पर 60 मिनट।
तो यहाँ से जब हमने 0.693 को 60 मिनट से डिवाइड किया, 60 से डिवाइड किया, तो हमारे पास आ गया 0.115, 0.0115 हमारे पास आएगा पर मिनट। तो हमारे पास रेट कांस्टेंट कितना आया, 0.0115 पर मिनट। एनसीईआरटी में जो आंसर दिया गया है वो पर सेकंड में दिया गया है। तो हम क्या करेंगे, ये हमारे पास क्या है 0.0115 पर मिनट। पर मिनट का मतलब मिनट नीचे है, पर मिनट। अगर हमें मिनट को सेकंड में डिवाइड, अ, मल्टी, अ, कन्वर्ट करना है तो एक मिनट में 60 सेकंड होती हैं, तो हम यहाँ पर 60 से डिवाइड कर देंगे इसको 0.0115 को। तो 0.0115 को जब 60 से डिवाइड किया हमारे पास आएगा, ये आएगा हमारे पास 0.000192, ये आ जाएगा पर सेकंड में आंसर। और इसको हम लिख सकते हैं, ये पॉइंट अगर हम 4 डिजिट आगे बढ़ाएं यहाँ से तो 1.92 into ten to the power minus four per second, ये आ गई के की वैल्यू। जो ये के की वैल्यू आई हमारी ये पर मिनट में आई, ये के की वैल्यू आएगी हमारे पास पर सेकंड में। बस इसको क्या कर देना है, 60 से डिवाइड कर देना है।